नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। बहुत उम्मीदों के साथ मिशन महासेतु का जो की जो ऐतिहासिक यात्रा जीएम साहब ने की, उसमें ये कहा गया था, पहले कहा गया था कि अप्रैल माह तक जो है वो ट्रेन शुरू हो जाएगी, यात्री ट्रेन। लेकिन दरभंगा पहुंचते पहुंचते जीएम ललित चंद्र त्रिवेदी के सुर बदल गए और अब खबर ये आ रही है उनके हवाले से कि पहले मालगाड़ी दौड़ाई जाएगी, उसके बाद फिर यात्री ट्रेन के बारे में सोचा जाएगा और monsoon तक हो सकता है चला जाए मामला, यानी कि बरसात से पहले पहले तक मामला चला जाए। इसका ये मतलब हुआ कि जीएम साहब कह रहे हैं कि जून तक में यात्री ट्रेन चल सकती है। फिलहाल यात्री ट्रेन के लिए जो है वो प्लान नहीं है, क्योंकि मालगाड़ी को ट्रैक पर लाना है। और ये उन्होंने अपनी मंशा जाहिर कर दी है कि इस ट्रैक का इस्तेमाल, जो मिशन पूर्वोत्तर का जो इस्तेमाल है, वो यात्रियों से ज़्यादा मालगाड़ी के लिए, उनके लिए अहम है। और ये बात उन्होंने दरभंगा में कही है। और ये इससे ये साबित हो गया कि अगर मालगाड़ी के लिए ट्रैक फिट हो रहा है तो क्या यात्री ट्रेन नहीं दौड़ाई जा सकती? और इसके पीछे कोरोना की वजह बताई जा रही है और भी कई चीज़ें बताई जा रही हैं। तो ऐसे में सवाल ये है कि रेलवे की आखिर मंशा क्या है, क्योंकि जो काम कंप्लीट हो गया है, मालगाड़ी उस पर दौड़ सकती है, तो आखिर इसको monsoon से पहले ले जाने की क्या क्या मतलब है? दरभंगा सहरसा रेलखंड पर पैसेंजर ट्रेनों का आरंभ होगा परिचालन monsoon से पहले, और इसके लिए जो है महाप्रबंधन ने कहा तत्काल शुरू होगा मालगाड़ियों का परिचालन, तत्काल शुरू होगा मालगाड़ियों का परिचालन और मालगाड़ी चलाने की स्थिति में हम हैं। ये जीएम साहब कह रहे हैं कि मालगाड़ी चलाने की स्थिति में हैं तो पैसेंजर ट्रेन चलाने की स्थिति में क्यों नहीं है? कोरोना की स्थिति ठीक नहीं तो सवारी गाड़ियाँ चलाने लगेंगे, अगर ठीक होगी तभी चलाएंगे। तो तमाम पैसेंजर्स ट्रेन चल रहे हैं, एक्सप्रेस ट्रेनें चल रही हैं। इस लाइन पर लोग टकटकी लगाए उम्मीदों के साथ इंतज़ार कर रहे हैं कि अब शुरू होगी, तब शुरू होगी। और ये लाइन जो है वो बहुत पर, बहुत बहुप्रतीक्षित है, खुद रेलवे कह चुका है। ऐसे में सवाल यही है कि आखिर डिले का क्या मतलब है, दो महीना डिले करने का क्या मतलब है? जो काम अप्रैल में किया जा सकता है, मई में किया जा सकता है, वो काम जून में ले जाने की या monsoon तक ले जाने की क्या ज़रूरत है? और क्या यात्रियों से ज़्यादा अहमियत है मालगाड़ी की? रेलवे को इसका भी जवाब देना चाहिए, क्योंकि अगर मालगाड़ी अगर चलेगी और मालगाड़ी के लिए ट्रैक फिट है तो यात्री ट्रेन के लिए भी ट्रैक फिट हो सकता है। और यात्री ट्रेन ज़्यादा अहमियत है, यात्री सेवाओं के को लेकर के यात्रियों पर ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये इलाका पूरी तरह से रेल संपर्क से वंचित रहा है। और जब रेल संपर्क जुड़ रहा है तो इसमें आखिर देरी क्यों की जा रही है और monsoon तक ले जाने का आखिर क्या उद्देश्य है, ये बड़ा सवाल है और ये सवाल उठता रहेगा और हम ये सवाल उठाते रहेंगे कि आखिर रेलवे इसमें देरी क्यों कर रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं Darbhanga Rocks और हमारे सहयोगी bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।